नमस्कार, Asim Aryavart में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गौरव और हम आज एक वीडियो देखेंगे। उस वीडियो में जो भारत के तरफ से एक मिसाइल गिरी है पाकिस्तान में, उसके बारे में चर्चा की गई है। ये वीडियो आलोक रंजन जी का है, जो कि एक डिफेंस एनालिस्ट हैं और उनका Defense Detective एक चैनल है यूट्यूब पे, उस पर उन, उन्होंने अपने तरफ से ये एनालिस दी, एनालिसिस दिया है। और हम वीडियो में बीच-बीच में मैं अपनी तरफ से जो ओपिनियंस होंगे, मेरी विचार होंगे, वो मैं आपको देता रहूँगा। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो शुरू करते हैं और देखते हैं कि आलोक जी के तरफ से क्या कहा गया है।
इस और नमस्कार दोस्तों, Defense Detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो अब यह साफ हो चुका है कि बुधवार की रात पाकिस्तान में जो एरियल ऑब्जेक्ट गिरा था, जिसके बारे में डीजीआईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, वो एक मिसाइल थी। और इससे पहले जो मैंने इस टॉपिक पर वीडियो बनाया था उसमें मैंने कहा था कि भाई जो जानकारी मुझे मिली थी उस वक्त का, उसके हिसाब से मैंने वो वीडियो बनाया था। अब ये जानकारी नई आ गई है कि भाई जो मिसाइल गिरी थी वो भारतीय मिसाइल थी। भारत ने मान लिया है कि वो मिसाइल भारत से ही छोड़ी गई थी। तो आज के इस वीडियो
तो इसमें पहले मैं ये आपको एक बैकग्राउंड दे दूं, एक टाइमलाइन बता दूं कि ये 9 मार्च की घटना है। 9 मार्च को वहाँ एक एरियल ऑब्जेक्ट क्रैश हुआ था और वहाँ की जो आ, मीडिया है उनके तरफ से ये खबरें आई थी कि ये एक प्राइवेट जेट ट्रेनर था, सिंगल पायलट ऑपरेटेड, और वो वहाँ जाके क्रैश हुआ है। और इसके बाद 10 मार्च को भी यही बात डॉन अखबार, जो वहाँ का एक लेगेसी अखबार है, उसमें भी ये बात कही गई कि ये एक private single pilot operated jet था, अ, लेकिन पायलट बच गया। और उसके बाद फिर 11 मार्च को डीजीआईएसपीआर, जो कि पाकिस्तान आर्मी का मीडिया विंग है, उनके तरफ से ये बात सामने आई कि ये एक सुपरसोनिक प्रोजेक्टाइल था जो कि भारत से उसकी ट्रैजेक्टरी थी और पाकिस्तान में जाके वो, अ, 124 किलोमीटर इनसाइड पाकिस्तान वो जाके क्रैश हुआ है। तो ये बात तो फिर भारत की सरकार की तरफ से भी एक्नॉलेज की गई कि सही में ये भारतीय मिसाइल था जो कि पाकिस्तान में जाके लैंड हुआ है।
वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि भारत ने कितनी बड़ी गलती की है और इसका खामियाजा भारत को किन-किन रूप में आगे आने वाले वक्त में उठाना पड़ सकता है।
और यह गलती कितनी बड़ी है, भारत की तरफ से की गई गलती, कि इसका नतीजा युद्ध हो सकता था और इसका दोषी सिर्फ और सिर्फ, यानी कि अगर युद्ध शुरू हो जाता भारत और पाकिस्तान के बीच में, तो इसका दोषी सिर्फ और सिर्फ भारत होता। इस पूरी घटना ने भारत के लिए तो चिंता की रेखाएं खड़ी की ही हैं, खींची ही हैं, लेकिन पाकिस्तान के लिए भी मुश्किल नजर आ रही है। पाकिस्तान की भी कमियां इसमें दिख रही हैं। इन सब पर मैं आपको विस्तार से जानकारी दूंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं पाकिस्तानी सेना की भी तारीफ करना चाहूंगा। तारीफ इसलिए, पाकिस्तान की सेना तारीफ के काबिल इसलिए है क्योंकि उन्होंने एक युद्ध को टाल दिया अपने शांत, अ, क्या कहें उसको, अ, जवाब देकर, और, अ, इसका नतीजा युद्ध हो सकता था। और अगर जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान ने मिसाइल भी दाग दी होती तो इसका दोष भारत पर होता, पाकिस्तान की गलती नहीं होती इसमें, क्योंकि भारत की तरफ से उसके ऊपर मिसाइल दागी गई।
तो यहाँ पे आलोक जी कुछ ज़्यादा एग्जैजरेटेड बातें कह रहे हैं, खासकर जो ये है कि युद्ध हो जाता और भारत की कितनी बड़ी गलती थी और अब भारत को खामियाजा भुगत भुगतना पड़ेगा, ये सब तो बात सही है, लेकिन साथ में आप ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान आर्मी की आपको तारीफ़ करनी पड़ेगी कि उनके सौम्य व्यवहार, उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनका जो स्टांस था वो इतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल था कि उन युद्ध टल गया। तो भाई बात ऐसी नहीं होती है, युद्ध इस तरह से नहीं जाते, एस्केलेशन पॉइंट्स होते हैं जिसके बाद ही युद्ध होता है। आप इवन कि आप रशिया यूक्रेनियन वॉर की भी एक अगर आप एग्जांपल लेते हैं तो उसको बनते बनते भी 20 साल हुए थे, तो युद्ध इस तरह से नहीं होता। और ये बात भी कहना कि पाकिस्तान उसके बाद रिटेलिएटरी फायर करता, यहाँ पे भारत की तरफ मिसाइल भेजता, तो उसमें भी भारत की गलती होती। तो भाई ऐसा नहीं होता है, वो उस समय पाकिस्तान की ही गलती होती अगर वो रिटेलिएटरी फायर करता। पहले तो मैं ये कहूँ कि रिटेलिएटरी कहना ही गलत है, क्योंकि भारत सरकार ने कहा कि ये मिस्टेक थी, एक टेक्निकल फॉल्ट था और <clears throat> missile भी अनाम था जो कि ऐसे इलाके में गिरा जहाँ पे सिविलियन नुकसान नहीं हुआ, मतलब कि कोई लाइफ लॉस नहीं हुआ। और ये पाकिस्तान की D G I S P R की तरफ से ही बात कही गई है। साथ में ये भी पॉइंट है कि रिटेलिएशन पाकिस्तान किस वजह से करता कि भारत ने इंटेंट इंटेंट जो था वो इंटेंसली मतलब इंटेंटली अपनी तरफ से मिसाइल भेजे थे। भारत ने क्या युद्ध की घोषणा की थी? अब पाकिस्तान के पास भारत का कॉन्सुलेट जो है वहाँ जाके, जो एम्बेसी है वहाँ जाके पाकिस्तान क्लैरिफिकेशन मांगता, जो कि उन्होंने मांगा था, और फिर भारत से बात होती या हो रही है मतलब उस लेवल पे वहाँ के एम्बेसडर के द्वारा, तो भारत सरकार ने अपनी तरफ से पोजीशन बता दी।
और लेकिन उनके तरफ से कोई इरादा नहीं था कोई युद्ध करने का, तो पाकिस्तान की तरफ से जो भी उस तरह की बातें होती वो पाकिस्तान की ही गलती होती। जैसे मैंने बताया एस्केलेशन पॉइंट्स होते हैं, और साथ में ये भी बात जाननी ज़रूरी है कि पाकिस्तान और भारत के बीच में एक हॉटलाइन है। हॉटलाइन का मतलब यही होता है कि अगर इस तरह की स्थिति बनती है तो आप सबसे पहले डायरेक्टली उस हॉटलाइन को यूज़ करके आप ये इस्टेब्लिश करते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, भारत की तरफ से कोई किसी पाकिस्तान में टारगेट नहीं किया गया था मिसाइल को द्वारा, और पाकिस्तान को भी ये समझ में आ जाता। तो यहाँ पे ये बात कहनी ज़रूरी है कि अगर पाकिस्तान की तरफ से मिसाइल यहाँ पे छोड़े जाते तो उसमें भारत नहीं पाकिस्तान की ही गलती होती। तो ये कहना यहाँ पे मुनासिब नहीं होगा कि उसमें भी भारत का दोष होता।
तो पाकिस्तान के पास ये हक था जवाबी कार्रवाई करने का, और
पाकिस्तान के पास ये बिल्कुल भी हक नहीं था जवाबी कार्रवाई करने का, क्योंकि मैंने जैसे बताया एस्केलेशन पॉइंट्स होते हैं और पाकिस्तान सीधे ही जाके मतलब जवाबी कार्रवाई करता तो इसका मतलब कि वो पाकिस्तान की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती। तो इसीलिए ये कोई प्रेज की बात नहीं है। मैं उसके और, और आगे बताऊंगा कि वहाँ पे स्थिति क्या है पाकिस्तान में कि उन्होंने इस तरह का स्टांस लिया है।
अगर वो मिसाइल जवाब में दागता तो उसकी कोई गलती नहीं होती। हालांकि ऐसा नहीं हुआ, पाकिस्तान ने बहुत शांति और सौम्यता से इस पूरी घटना को लिया और इस पर तो बिल्कुल तारीफ करनी चाहिए, भले ही वो दुश्मन मुल्क है, लेकिन फिर भी अगर अच्छा काम किया है पाकिस्तान की सेना ने तो इसके लिए तारीफ बनती है। और
ये भारतीयों में एक अलग सा मतलब मुझे मुझे नहीं पता कि ये मेंटालिटी क्या है कि आप 1947 से देखते आ रहे हैं कि पाकिस्तान के का जो ये पैटर्न है मिलिट्री एक उनका जो भी बिहेवियर रहा है वो इस तरह का रहा है कि हमने चार युद्ध लड़े हैं बीच में और चारों के चारों युद्ध पाकिस्तान ने इनिशिएट किए थे। उसके बाद भी वो थाउजेंड कट वाली जो एक स्ट्रैटेजी पाकिस्तान आर्मी ने अपनाई है, ऊपर से उनका जो एक unofficial actors non state actor की जो परिभाषा है उसमें वहाँ से इंसर्जेंट या टेररिस्ट जो भारत में भेजे जाते हैं, वो सारी बातों को देखते हुए उसके बाद पुलवामा होने के बाद बालाकोट में भी उनका कहना ये था कि चार पेड़ गिरी हैं और एक कौवा मरा है, उसके अलावा कुछ नहीं हुआ। तो ये सारे बातों को मद्देनज़र रखते हुए इनको आ, इनका पैटर्न देखते हुए मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगा कि वो एक दुश्मन देश है तब भी मैं उसकी तारीफ़ करूँ, बिल्कुल भी नहीं। मैं यहाँ पे न्यूट्रल स्टैंड ले ही नहीं सकता। अगर मुझे पता है कि पाकिस्तान की आर्मी या Pakistan as a nation is not really trustworthy at all.
और साथ ही मैं भारत सरकार की भी तारीफ करना चाहूंगा, क्योंकि उन्होंने पहली बार सार्वजनिक रूप से अपनी गलती मानी है। उन्होंने छुपाया नहीं इसे, गलती मानी, माफी मांगी है पाकिस्तान से। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से इस पर आधिकारिक स्टेटमेंट जारी की गई है। देखिए, ये है वो स्टेटमेंट। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इसमें कहा गया है कि 9 मार्च को रूटीन मेंटेनेंस के दौरान एक तकनीकी खराबी हुई, जिसकी वजह से गलती से मिसाइल फायर हो गई। भारत सरकार ने इसे बेहद गंभीरता से लिया है। इसके लिए एक high level court of inquiry बना दी गई है। पता चला है कि मिसाइल पाकिस्तान में जाकर गिरी है। यह घटना बेहद खेदजनक है। राहत की बात यह है कि हादसे में किसी की जान नहीं गई है। देखिए, भले ही
तो मैं एक यहाँ पे आपको ये बताऊं कि भारत की तरफ से आलोक रंजन जी ने कहा है कि पाकिस्तान से माफ़ी मांगी गई है। ये स्टेटमेंट है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का, भारत सरकार की। और statement on accidental firing of missile, ये इसमें बताया गया है कि एक टेक्निकल माल फंक्शन था, एक्सीडेंटल फायरिंग थी और उन भारत सरकार की तरफ से ऑर्डर दिया गया एक high level court of inquiry का। और ये बात भी कही गई है कि पाकिस्तान में लैंड हुई थी, लेकिन उन्होंने कहा है कि डीपली रिग्रेटेबल। भारत सरकार ने बिल्कुल नहीं कहा है कि हम they are seeking apology apology from Pakistan, they are saying deeply regrettable. ये दोनों वर्ड्स के जो शब्द के जो अंतर है, इसमें बात आपको अंतर समझना होगा कि deeply regrettable is not the same as seeking apology. तो ये बात तो यहाँ पे है कि भारत सरकार ने कोई ऐसी बात नहीं की है कि ऐसा लगे वो अपॉलोजी कर, मतलब पाकिस्तान से माफ़ी मांग रहे। तो ये बात कहना गलत होगा कि जो है भारत सरकार ने पाकिस्तान से माफ़ी मांग ली। बिल्कुल एक्नॉलेज किया है कि ऐसी घटना हुई है।
यह है कि हादसे में किसी की जान नहीं गई है। देखिए, भले ही भारत सरकार की तरफ से इस घटना पर माफी मांगी गई है, खेद जताया गया है, लेकिन मेरे हिसाब से इतना काफी नहीं है। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में जो भी दोषी पाया जाए, चाहे वो सेना का कोई भी कितना भी बड़ा अफसर क्यों ना हो, उसे सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि ये गलती ऐसी गलती है, ऐसी गलती थी कि इसका परिणाम बहुत भयानक हो सकता था। आप सोचिए, मिसाइल में वॉरहेड नहीं था, इसके बाद भी जहां ये गिरी है वहां नुकसान ठीक-ठाक हुआ है। पाकिस्तान से जो तस्वीरें आई हैं उनमें साफ दिख रहा है कि मिसाइल के हिट होने से कई इमारतों को नुकसान पहुंचा है, कई दीवारें टूट गई हैं। मान लीजिए अगर किसी की जान चली जाती तो क्या होता? भगवान का शुक्र मनाइए कि किसी की जान नहीं गई, क्योंकि जहां मिसाइल गिरी है वो आबादी वाला इलाका है। भारत के एक मिलिट्री एविएशन एक्सपर्ट हैं शिव, इनका एक यूट्यूब चैनल भी है। उन्होंने सैटेलाइट इमेज के जरिए बताया है कि मियां चन्नू में कहां गिरी थी। देखिए, ये जहां पर इन्होंने पिन किया है, ये जो येलो कलर की पिन आपको नजर आ रही है, यहां पर मिसाइल गिरी है।
यानी चारों तरफ आपको इमारतें नजर आ रही हैं। उन्होंने बताया कि इसके करीब घर भी हैं, एक टेक्सटाइल फैक्ट्री भी है, सीवेज प्लांट भी है, एक तबेला भी है, यानी किस्मत थी कि किसी की जान नहीं गई। देखिए, मेरे हिसाब
तो अब बात ऐसी है कि ये कंक्लूसिव जो एक स्टेटमेंट देना, कंक्लूसिव स्टेटमेंट की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में अगर जो भी दोषी पाए जाए उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए, और ये सब बातें मुझे नहीं समझ में आता है कि आपने ये पहले ही कैसे डिसाइड कर लिया कि ये जो घटना हुई है उसके पीछे ज़रूर ही कोई ऑफिसर्स होंगे, ये सेना की घटना है या फिर एयरफोर्स की है, ये आप कैसे समझ सकते हैं? क्योंकि भारत सरकार की तरफ से ऐसा कोई बात नहीं आई है। उन्होंने बिल्कुल कहा है कि ये भारत की मिसाइल थी और टेक्निकल फॉल्ट था, लेकिन उन्होंने ये स्पेसिफाई नहीं स्पेसिफाई नहीं किया कि कौन सी जो हमारी सेना है या फिर वायु सेना है या फिर थल सेना है, उन्होंने ये स्पेसिफाई नहीं किया कि किस तरह की जो मिसाइल थी वो गई थी और इसके पीछे जो और क्या रीजंस थे, उनके पीछे और क्या स्पेसिफिक्स थे, इसके बारे में भारत सरकार ने कुछ भी नहीं कहा है। तो इससे पहले ही हम एक एक कंक्लूसिव स्टेटमेंट देते जाएं कि without the report, without the final findings क्या आती हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि ये एक सही तरीका होगा। पहले आने दें, इन्वेस्टिगेशन होने दें, उसके बाद ही आप इस पे डिसाइड कर सकते हैं कि क्या हुआ था और कौन इसमें दोषी है या इसके इवेंट्स, इसके इंटेंशंस क्या रहे, उसके बारे में हम उस समय ही बात कर सकते हैं। तो इसीलिए अभी एम्बिग्यूइटी जो है वही अपनानी चाहिए और कंक्लूसिव जो स्टेटमेंट्स है इनसे बचना चाहिए।
से सिर्फ गलती मान लेने से काम नहीं चलेगा। भारत की सरकार को चाहिए कि पाकिस्तान में जिनका भी नुकसान हुआ है वो भारत सरकार मुआवजा दे उन्हें, क्योंकि भाई ये भारत सरकार की गलती की वजह से हुआ है और पूरा मुआवजा, पूरी भरपाई की जानी चाहिए पाकिस्तान में जो नुकसान हुआ है। ये मैं कह रहा हूं, मेरा मेरा हिसाब तो यही कहता है। और
सॉरी सर, ये फिर से मैं कहूँगा कि ये पता नहीं भारतीयों की क्या मेंटालिटी है, मुआवजा देना चाहिए और ये तो फिर आप वहाँ से शुरुआत करें ना कि 1948 में जो कश्मीर में उन्होंने जिहादी भेजे थे, उसके बाद कबीलाई जिहादी, उसके बाद 1965 में जो वॉर उन्होंने स्टार्ट की थी, 1971 में उन्होंने जो किया था, और उसके बाद 1998 में उन्होंने जो किया है कारगिल में, उसके बाद जो जितना भी जितने भी टेररिस्ट अटैक्स हुए हैं, कश्मीरी एक्सोडस हुआ है, उसका कंपेंसेशन कौन देगा, उसके जो वॉर क्राइम्स हैं उस पर कौन उनको ये सबक सिखाएगा, पनिशमेंट मिलेगी कहाँ से मिलेगी, ये सब बातें आपको पहले करनी चाहिए, उसके बाद मुआवजा की बात करें। और मुआवजा में भी अगर आप कहते हैं तो आप कैसे ये गारंटी देंगे कि भारत सरकार के तरफ से अगर मुआवजा उनको जाता भी है तो वो उन लोगों तक पहुंचेगा जिनकी जो नुक्स-, जिनका नुकसान हुआ, जिनकी प्रॉपर्टीज़ को क्षति हुआ, उनके पास जाएगा। तो आप बिल्कुल मुआवजा देते रहें और फिर वही पैसे लेके वो हम पे अटैक करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि जो हमारी एक इत-, हमारा इतिहास में 1947 के बाद, पार्टीशन के बाद जो 55 करोड़ बनते थे पाकिस्तान को, वो हमारे नेहरू जो उस समय के प्रधानमंत्री हुआ करते थे वो भी नहीं देना चाहते थे, लेकिन गांधी जी की हठ के वजह से वो उन्होंने उन्हें दिया और वही जो करोड़ों रुपए थे उनको लेके पाकिस्तान ने फिर 1948 में कश्मीर में चढ़ाई कर दी थी। तो हम कैसे उन, उन पे एक ट्रस्ट कर सके, एक फेथ उन पे डाल सके? तो ये अजीब सा स्टेटमेंट आप किस को यहाँ पे सुना रहे हैं, किस हमारे भारत के लोगों को? मुझे नहीं लगता है कि भारत में कोई ऐसा मतलब आप आफ्टर सो मेनी इंसिडेंट्स जो यहाँ पे हुए हैं उनके बाद वो कहेगा कि हाँ पाकिस्तान को जहाँ पे जान का कोई नुकसान नहीं हुआ फिर भी आप उसको मुआवजा देते रहें। तो ये I don't think one should take a neutral stand like this here. यहाँ पे न्यूट्रल स्टैंड की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आपका एक पलड़ा इतना ज़्यादा भारी है with the atrocities committed by Pakistan on India, on Indians. तो ये मतलब एक बचकाना सी बातें होती है।
मैं क्यों इस
क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी बन रही है तो मैंने डिसाइड किया है कि इसको तीन भागों में करूँगा, तीन पार्ट्स में बनाऊँगा। तो अगले पार्ट को हम देखेंगे। अभी के लिए इतना ही। तो आपसे विदा लेते हैं, अगली बार फिर एक जो नए भाग के साथ आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।